हेलो दोस्तों, मैं एहतेशाम, मेरा YouTube channel GH Knowledgepro में आप सबका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे माखनलाल चतुर्वेदी की एक छोटी सी कविता को। व्याख्या सहित मैं आपको समझाऊंगा इस कविता को। तब तक के लिए मेरे video पर जुड़े रहें। माखनलाल चतुर्वेदी का ये कविता है पुष्प की अभिलाषा, यानी फूल की इच्छा क्या होती है, फूल का ख्वाहिश क्या होता है। तो कवि जो होता है वो हर चीज़ को समझता है। कवि जो होता है समाज के चप्पे चप्पे को देखकर बहुत सारी ज्ञान और अनुभव का माध्यम से वो सारी चीज़ें को समझने लगता है। तो यहाँ पर माखनलाल चतुर्वेदी इस कविता के माध्यम से ये समझाना चाह रहे हैं, अगर फूल बोल पाता, अगर पुष्प बोल पाती तो उसकी अभिलाषा को वो कैसे व्यक्त करती। तो माखनलाल चतुर्वेदी की पुष्प की अभिलाषा ये कविता को हम संपूर्ण रूप से समझेंगे। तब तक के लिए हमारे video पर जुड़े रहना। ये अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। माखनलाल चतुर्वेदी की ये कविता पुष्प की अभिलाषा इस तरह है कुछ। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहना में गूँथा जाऊँ, चाह नहीं मैं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊँ, चाह नहीं मैं सम्राटों के सब पर हे हरि डाला जाऊँ, चाह नहीं मैं देवों के सिर पर चढूँ भाग्य पर इठलाऊँ, मुझे तोड़ लेना बनमाली देना उस पथ पर फेंक, मातृ-भूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक। तो माखनलाल चतुर्वेदी यहाँ बोलते हैं कि पुष्प की क्या अभिलाषा होती है, न चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूँथा जाऊँ। पुष्प ये नहीं चाहता कि देव कन्याओं के गहनों में गूँथा जाए। पुष्प ये नहीं चाहता कि प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं। जो मालाएं होती है उसमें बिंद कर एक फूल का माला बनता है, उसमें बिंद कर प्रेमी को ललचाऊं। जैसे हम वर वधू को जैसे माला डालते हैं, पुष्प की वहाँ पर भी बिंधने की इच्छा नहीं होती है। पुष्प बोलता है चाह नहीं मैं सम्राटों के सब पर हे हरि डाला जाऊं, मेरी इच्छा ये भी नहीं होती। फूल बोलता है कि मेरी इच्छा ये भी नहीं होती कि सम्राटों के सब पर डाला जाऊं, किसी राजा महाराजा किसी सम्राट के सब पर डाला जाऊं। और क्या है, चाह नहीं मैं सम्राटों के सब पर हरि डाला जाऊं, चाह नहीं मैं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं, कि मैं देवताओं के सिर पर चल चढ़कर अपने भाग्य पर इतराना भी नहीं चाहता। तो उसकी इच्छा क्या होती है, न मुझे तोड़ लेना वनमाली। पुष्प बोलता है माली से कि मुझे तोड़ लेना वनमाली, मुझे अपने पेड़ से इस फूल को तोड़ लेना, मुझे तोड़ लेना बनमाली, देना उस पथ पर फेंक। किस रास्ते पर फेंकने को पुष्प बोलता है, फूल की इच्छा क्या होती है, न मुझे तोड़ लेना बनमाली, देना उस पथ पर फेंक, मातृ-भूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक, बोलता है मातृ-भूमि पर शीश चढ़ाने, मातृ-भूमि की रक्षा करने के लिए जिस पथ पर वीर जाते हैं, मैं चाहता हूं कि वनमाली मुझे पेड़ से तोड़कर, गज से तोड़कर उस रास्ते पर फेंक दे और वीर सैनिक जिस रास्ते पे जाते हैं वो मेरे ऊपर से चल के जाएं। ये पुष्प की इच्छा होती है, यानी देश की रक्षा करने के जो सैनिक चलते हैं उनके रास्ते पर गिरना पुष्प की इच्छा होती है, क्योंकि देश की रक्षा, देश के स्वाभिमान की रक्षा हमारे लिए सर्वोपरि होती है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर तुम्हें मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आज के लिए बस इतना ही।